नमस्कार, Pushp Lata kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन पकौड़ी रेसिपी। तो देर ना करते हम प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने चिकन ले रखी हूँ आधा के जी उसको मैंने छोटा छोटा काट ली हूँ। इसमें हड्डियाँ थोड़ी कम रहती हैं। अब इसमें मैं तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल दूँगी और तीन चम्मच मैं इसमें मैदा डाल दूँगी। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप अरारोट भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं एक छोटा चम्मच हल्दी डाल दूँगी और स्वाद अनुसार इसमें मैं नमक डाल दूँगी और एक छोटा चम्मच मैं इसमें गरम मसाला डाल दूँगी। और छोटा चम्मच का आधा हिस्सा मैं काली मिर्च डाल दूँगी और दो तीन पिंच मैं इसमें फ्रूट कलर डाल दी हूँ। अब इसमें मैं तीन अंडे तोड़ के डाल दूँगी। और अब इसमें मैंने तीन अंडे तोड़ के डाल ली हूँ। अब इसे मैं मिला लूँगी। और सभी को मैंने मिला के तैयार कर ली हूँ। अब कढ़ाई में तेल मैंने पहले से रख दी थी। कढ़ाई में तेल जो है गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं एक एक उठा करके इसमें कढ़ाई में डालती जाऊँगी। और जितना आ सकता था उतना मैंने इसमें डाल दी हूँ। और एक साइड से हो चुका है। अब इसको मैं अलटते पलटते चला लेती हूँ। और ये दोनों साइड से तैयार हो गया। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। और जो बचा हुआ है दूसरे बैच का भी मैं इसमें डाल देती हूँ। और दूसरे बैच का भी मैं डाल दी हूँ। और इसको भी मैं चला लूँगी।
ये दोनों साइड से हो चुका है, अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। ऐसे बचा हुआ जो है बाकी उसको भी मैं फ्राई कर लूँगी और फिर मैं फ्राई करके आपको दिखाती हूँ। और आप देख सकते हैं मैंने सर्व कर ली हूँ। अगर ये चिकन पकौड़ी की रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर कोई कमियाँ हैं तो कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। नमस्कार।